अगर आप भी अपने जीवन में इस चीज से परेशान हैं कि आपके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, तो बस आप ये आठ उपाय कर लें, जीवन में सफलता आपके कदम चूमेगी। वैसे तो किसी का जीवन सरल नहीं है, हर व्यक्ति को जीवन में कई बाधाओं का सामना करना पड़ता है। कुछ लोग इन बाधाओं को पार कर लेते हैं और कुछ नहीं। किसी जातक के जीवन में करियर, परिवार, रिश्ते और विवाह में कई अड़चन आ सकती है। jyotish शास्त्र में इन बाधाओं को दूर करने के कई तरीके हैं। यदि आप इसे नियमित रूप से करते हैं तो कई समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। तो आइए जानते हैं क्या है वो उपाय। पूरे उपाय जरूर देखें। तो मित्रों, हम सबसे पहले जो उपाय बताने जा रहे हैं वो सच में बहुत ही कारगर उपाय है। बस आप मन से करिए। अगर आप भी अपने जीवन में बाधाओं से परेशान हैं और जीवन में अपने करियर में तरक्की करना चाहते हैं तो एक, अगर रोज हनुमान चालीसा का पाठ किया जाए तो करियर और जीवन में आने वाली बाधाएं दूर हो जाएंगी। तो इसके लिए आप प्रतिदिन स्नान करने के बाद हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं। फिर देखना जीवन में कोई भी काम कभी भी नहीं रुकेगा। हनुमान चालीसा में इतनी शक्ति है कि आप इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं। बस पूरे मन से और विश्वास से करें। अब बात कर लें दूसरे उपाय की। तो मित्रों, दूसरा उपाय है दो, जो कि रोज सुबह उठते ही आप लोगों को करना है। वो क्या है? तो मित्रों, प्रतिदिन सुबह उठकर कुछ देर तक अपनी हथेलियों को देखें, फिर अपने चेहरे पर रखें, फिर देखना धीरे धीरे आपका भाग्य उदय होगा और आपके जीवन से सभी समस्या दूर हो जाएंगी। अब जल्दी से बात कर लें तीसरे उपाय की। तो मित्रों, तीसरा उपाय कहता है तीन, आप रोज सुबह नहाकर के सूर्य देव को चीनी मिला हुआ जल चढ़ाएं। विश्वास मानिए, ऐसा करने से आप जीवन में हर काम में सफल होंगे। अब जल्दी से बात कर लेते हैं चौथे उपाय के बारे में। चार, जब भी आप घर से किसी भी काम के लिए निकले तो चार लौंग अपने पास जरूर रख कर चलें। अगर आप ऐसा करेंगे तो वो आपका काम जरूर ही पूरा हो सकता है। अब बात करें पांचवें उपाय के बारे में। तो पांचवां उपाय कहता है पांच, रोज गायत्री मंत्र का जाप करें। जी हाँ, प्रतिदिन गायत्री मंत्र का जाप करें, यह आपके जीवन को अधिक सहज बना देगा। इसके अलावा छठा उपाय है छह, जब भी घर से बाहर निकले तो गुड़ खाएं। जी हाँ, जब भी आप किसी भी काम के लिए घर से निकलें तो गुड़ खाकर ही घर से निकलें, आपका काम सफल जरूर हो सकता है। वहीं सातवें उपाय की बात करें तो सातवां उपाय है सात, अच्छे भाग्य के लिए चांदी के सिक्के अपने पास रखें। अगर आप चाहते हैं कि आपका भाग्य अच्छा चले तो आप अपने पास चांदी के सिक्के जरूर रखें। आठ, जीवन में कभी भी किसी के साथ गलत ना करें, किसी को धोखा ना दें। अगर आप जीवन में सद्मार्ग पर चलेंगे तो आपको जीवन में कभी भी किसी भी चीज में भगवान साथ देंगे, क्योंकि भगवान भी सही काम और सही चीज में ही साथ देते हैं। जो लोग गलत काम करके जल्दी पैसा कम लेते हैं वो पैसा जीवन भर नहीं टिकता। तो मित्रों, इन सात उपाय को आप एक बार आजमा कर जरूर देखें, आपको जीवन में सफलता जरूर मिलेगी। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।